हेलो स्टूडेंट्स, स्टू ऑन में आपका स्वागत है। मैं संतोष कुमार सिंह, आपका physics mentor, BTech from NIT Jalandhar. मैं 15 सालों से पढ़ा रहा हूं और लगभग हजारों बच्चे इंजीनियर और डॉक्टर्स बन चुके हैं मेरे पढ़ाए हुए। और इस दौरान अगली बारी आपकी है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
लास्ट क्लास में हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में कूलॉम्ब्स लॉ का सेक्शन हम लोगों ने देखा था और उसी इंटरमीडिएट सिचुएशन में मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया था और उस क्वेश्चन को आप लोग करके आए होंगे। Yes, two identical helium filled spherical ball each carrying a charge Q, यही क्वेश्चन मैंने दिया था आप लोगों को। कितने लोग ये बनाए हैं, कितने लोग करके आए हैं? Now the electric field, the next topic is the electric field. तो Electric Field क्या होता है? एक रीजन किसी चार्ज पार्टिकल के सराउंडिंग में एक ऐसा रीजन, एक ऐसा क्षेत्र जहां पे दूसरा चार्ज पार्टिकल फोर्स एक्सपीरियंस करता है। तो we define electric field as a space around a charge in which influence can felt by any other charge particle. Okay, our definition is an electric field is said to exist in a region of space around the charged object, the source charge, when another charge object or the test charge enter in the electric field and electric force act on it. तो ये यदि कोई ये चार्ज पार्टिकल है और इसके सराउंडिंग में कोई आर डिस्टेंस पे कोई पॉइंट पी है तो इस पॉइंट पे Electric Field क्या होगा? तो कहेंगे यहाँ पे कोई दूसरा charge which is the test charge which is Q naught is placed here. तो यह क्यू नॉट कितना फोर्स एक्सपीरियंस करता है, तो यही फोर्स पर यूनिट चार्ज हमारा आगे Electric Field डिफाइन होता है। तो ये जो क्षेत्र है यहां से हम लोग डिफाइन करते हैं force is equal to Coulombic force के, देखिए Q Q naught upon R square, ठीक है ना, K Q Q naught upon R square, ये क्यू है, क्यू नॉट नहीं है, तो F by Q naught is equal to K Q by R square which is electric field, ठीक है ना। तो Electric Field हमारा कैलकुलेट होकर आ गया ई बराबर K Q by R square. और डायरेक्शन यदि पॉजिटिव चार्ज है तो रेडियली आउटवर्ड होगा और नेगेटिव चार्ज है तो रेडियली इनवर्ड होता है, ये हमें पता है। चलिए, A point charge, अभी जो हम बात कर रहे थे, a point charge in Electric Field. What happen if a point charge Q naught is placed at any point in electric field produced by the some other stationary charges? Let the electric field E vector and the charge Q naught will experience a force. Let the F vector, ये देखिए ये F vector है, then the value of the electric field is given as this. यही है जो हम आपको समझा रहे थे कि किसी Electric Field के रीजन में ये है Electric Field E vector और यहाँ पे कोई चार्ज है which is let's say Q naught और इस पे जो फोर्स लग रहा है which is F vector, तो F vector by Q naught is equal to E vector या F vector is equal to Q naught into E vector. Okay, ये आप ये सारी चीजें आप लोग जानते हैं और ये इसी का वेक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है K Q by R square है जो इसको हम लोग लिखते हैं K Q by R square, E बराबर K Q by R square. यह दी-, दिया गया है कि Q naught is tending to zero, ठीक है। यह, यह, ये, ये जो थ्योरेटिकल सेक्शन ये पूरा लिखा हुआ है, ये देखिए फोर्स है किसी भी चार्ज पे क्यू नॉट पे, क्यू के द्वारा फोर्स लगाया गया क्यू नॉट पे, क्यू नॉट से डिवाइड कर दिए हैं, ये देखिए वैल्यू को क्यू नॉट से डिवाइड कर दिए, Electric Field आ गया, Electric Field E is equal to K Q by R square, ये मैग्नीट्यूड वाइज हो गया और direction the positive with radially outward and radially inward. बोलिए क्या Electric Field वाले टॉपिक में कि पॉइंट चार्ज Electric Field कितना देगा, इसमें किसी को यदि कोई डाउट है तो हमें बताइए। ओके, डायरेक्शन यदि हम कहें कि ये चार्ज है, let's say this charge is capital Q और इस पॉइंट पी पे निकालना है तो ऐसे इसको मिलाते हुए एक लाइन ऐसे खींच देंगे, this one is Electric Field vector and E का मैग्नीट्यूड पहले लिख लीजिए तो कहेंगे के क्यू बाई यह दूरी आर स्क्वायर, और यदि इसको आर कैप लिखें और आर कैप का डायरेक्शन इस पॉइंट पी पे के रिस्पेक्ट में, तो P is the position vector about the point where the charge capital Q is placed. Okay, तो R vector is equal to हम लोग लिखेंगे R into R cap. Okay, तो हम पॉजिटिव चार्ज के द्वारा इस पॉइंट पे इधर बाहर होगा तो कहेंगे आर कैप के डायरेक्शन में होगा, तो यहाँ पे आर कैप लगा दिया और यहाँ पे वेक्टर लगा दिया, ये हो गया। यदि यही निगेटिव होता तो माइनस आर कैप कर देता, माइनस आर कैप कर देता, ठीक है। तो आप एक शॉर्ट नोट प्रिपेयर करते रहिए, जो चीजें सामने आपको दिखती आती हैं वह क्योंकि यह जो पार्ट है यदि मैं इसको खुद लिखूंगा तो नो डाउट टाइम ज़्यादा लगेगा और आइए आप पढ़ चुके हैं, हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन का अप्रोच रखें, न्यूमेरिकल अप्रोच रखें तो ज़्यादा बढ़िया होगा। क्वेश्चन है, two negative charge of unit magnitude are fixed at a certain distance apart and positive charge Q is placed along the straight line joining both the charges. At what position the and value of Q will charge Q be, be in equilibrium? तो देखो दो नेगेटिव चार्जेस हैं और इसका यूनिट मैग्नीट्यूड है तो वन, वन कूलम ले लेते हैं और इसको भी fixed at a certain distance L. A positive charge capital Q is placed along the straight line joining the both of the charges. At what position the value of the Q, what position and the, या पोजीशन बताइए और वैल्यू ऑफ Q बताइए ताकि चार्ज Q इक्विलिब्रियम में रहे। इस टाइप का मैंने आपको क्वेश्चन कराया है, जल्दी से हमें बताइए तो देखो डू फास्ट। चाहे आप Electric Field के मेथड से करिए, उस पॉइंट पे रखिए जहां पर नेट Electric Field जीरो हो, उस पॉइंट पे चार्ज को रखिए जहां पर नेट Electric Field जीरो हो और उसका मैग्नीट्यूड भी आपको बताना है। बताइए क्या कोई किसी भी मैग्नीट्यूड का यदि यहां पे चार्ज रख दें, अब ये तो, ये तो निश्चित है कि यहां पे बीचों बीच Electric Field जीरो होगा at distance L by two from the any of the charges. Okay, तो यहां पे कोई भी चार्ज रख दें F is equal to Q E, यदि Electric Field ही जीरो है तो फोर्स हमेशा जीरो होगा, तो फॉर एनी मैग्नीट्यूड। अच्छा, इसमें यदि एक पार्ट और मैं ऐड कर दूं कि if the whole system are in equilibrium then, then Q is equal to बताइए, यदि पूरा का पूरा, पूरा का पूरा सिस्टम ही इक्विलिब्रियम में हो तब Q की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, जल्दी से बताइए।
क्या करेंगे, ये तो इक्विलिब्रियम में हो जाएगा, पर जब पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में करना होगा तो पहला ये जो चार्ज जो फिक्स है यह इसको रिपेल करेगा बाय द लेट से फोर्स से एफ, और ये जो दूसरा चार्ज है जो यहाँ पे पुट कर रहे हैं उसको अपनी तरफ खींचना होगा, इसलिए इसको पॉजिटिव होना जरूरी है, पहली बात। तो इसके थ्रू हम कहें कि इस पॉइंट पे देख लें कि इस पॉइंट पे Electric Field ही जीरो हो जाए तो नेट जीरो हो जाएगा। तो देखिए ये वाला चार्ज इस पॉइंट पे कितना Electric Field से हम समझे, तो यदि हम कहें कि इस पॉइंट पे वन कूलम जो च-, दे रहा है वह ई है और ये जो दे रहा है वो ई डैश है। कितना लिखें, मैग्नीट्यूड वाइज लिखेंगे सिर्फ, K into one upon R square which is L square is equal to K Q by R square चल रहा है। यहां पे K Q by L by two का square, K get cancel out and L square also cancel out, then Q is equal to four coulomb और नेचर पॉजिटिव होगा। ठीक है, अब आपको समझ में आ गया होगा क्या करना था। क्वेश्चन बहुत आसान है, जरा आप बताइए कि क्या मैं इसको स्किप करूं या आप तुरंत बताएंगे। टू चार्जेस ये है, यदि इसको मैं क्यू कहूं, यदि मैं इसको क्यू कहूं तो इसको हम फोर क्यू कह देंगे, separated by distance two metre, Q and four Q, where electric field is zero. Find out the position where electric field is zero. जल्दी से बताइए। जितना स्पीड से आप सही कैलकुलेशन करेंगे तो ये ऐसा, ये सारे के सारे नॉलेज, स्पीड, कैलकुलेशन, ये सारी जो चीज़ें हैं सबका एक क्यूमुलेटिव रिजल्ट तब आता है। इन सारी चीज़ों को आप अच्छे से करते हैं तो, और किसी एक में भी आप लैग कर गए तो निश्चित रूप से आप आगे भी लैग करेंगे। ठीक है, बहुत आसान है। यहाँ से एक्स डिस्टेंस, बस आपको मैं ये लिख देता हूँ एक्स, तो इसको क्या लिखेंगे टू माइनस एक्स, दोनों पॉजिटिव हैं तो निश्चित रूप से ये दोनों चार्ज पॉजिटिव हैं तो Electric Field बीच में जीरो होगा। एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है, उस केस में तब क्या होगा, जिसका मैग्नीट्यूड कम होगा उसकी तरफ होगा। दोनों का यदि मैग्नीट्यूड बराबर है और किसी भी साइन का हो, ध्यान देना पॉजिटिव नेगेटिव है और दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर हो, ना बीच में मिलेगा ना साइड में मिलेगा ना उधर मिलेगा।
ये सारे छोटी-छोटी बातें सब ध्यान में रखना है। तो इसके थ्रू Electric Field इधर होगा, E1 कह दिया, इसके थ्रू Electric Field पॉजिटिव है E2 कह दिया। मैग्नीट्यूड यदि दोनों का बराबर हो, डायरेक्शन हमने समझ रखा है, इसका इधर इसका इधर, यदि बराबर होगा तो नेट जीरो होगा। देखिए लिख रहा हूं मैं, K Q by X square is equal to K four Q by two minus X का whole square. K Q get cancel out, root ले लीजिए दोनों side, one by X is equal to two upon two minus X, which is two minus X, cross multiply किया is equal to two X, and, uh, यहां से आपका हो जाएगा three X is equal to two, तो X is equal to two by three metre from Q charge. Q charge से टू बाई थ्री मीटर। तो दो तीन चीजें आप लोग हम ध्यान रखिए कि दो यदि पॉजिटिव चार्ज हैं तो फील्ड और फोर्स एक ही तरह बिहेव करता है, ठीक। अब मैं कंक्लूड कर रहा हूं फील्ड और फोर्स दोनों को। दो पॉजिटिव चार्ज हैं तो इक्विलिब्रियम बीच में मिलेगा या Electric Field जीरो यदि बीच में होगा। दो नेगेटिव चार्ज हैं तब भी इक्विलिब्रियम बीच में मिलेगा। यदि एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है तो कहेंगे कि लेफ्ट में मिलेगा या राइट मिलेगा, वह डिसाइड तब होगा जिसका मैग्नीट्यूड कम होगा उसकी तरफ मिलेगा। हाँ, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव पर दोनों का मैग्नीट्यूड यदि बराबर हो गया, ना लेफ्ट में मिलेगा ना राइट में मिलेगा, मिडिल में तो मिलेगा ही नहीं। कहाँ मिलेगा तो कहेंगे ऐसे सपोज कर सकते हैं वो इनफाइनाइट पे जाके मिलेगा, क्योंकि इनफाइनाइट पे जो बीच की दूरी है वह इग्नोर हो जाएगी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं हम लोग। A point charges Q and minus Q located at the vertices of square with diagonal 2L as shown in figure. Evaluate the magnitude of electric field strength at point, point located symmetrically with respect to vertices of the square at distance x from the center. At distance x from the center. At distance x from the center. मैं आपको एक आइडिया दे देता हूं, उसके हिसाब से आप जज कीजिए। जैसे मानिए कि evaluate the magnitude of electric field strength at a point symmetrically with respect to vertices of square at distance x from the center. Center से x दूरी पे यहाँ पे आ जाएगा, इससे मिलाएंगे ये दूरी x, तो ये L और ये x, तो under root L square plus x square, इसके भी ये हो गया, इससे भी हो गया, इससे भी हो गया। दोनों के थ्रू जो फील्ड होगा, इसके थ्रू बाहर ऐसे निकलेगा, इसके थ्रू ऐसे निकलेगा, इसके थ्रू अंदर के डायरेक्शन में आएगा और ऐसे आएगा। चारों आएंगे और चारों का वेक्टर सम आप ले लीजिएगा। ये आपको मैं एच डब्ल्यू देता हूं, ये होमवर्क आप खुद से करेंगे आप। And the question is, next question. तो देखिए, a charge cork ball of mass m is suspended from the light string in presence of uniform electric field as shown in figure. देखिए ये है uniform electric field, where A and B are the positive number, the ball is at equilibrium at an angle theta as shown in figure. ये देखा रखा है, find the charge on the ball. तो कैसे सोचेंगे आप, यदि इक्विलिब्रियम में और Electric Field ऐसे है तो इसको E रखिए और देखिए कितना फोर्सेस लगेगा। तो इसको Electric Field को अलग-अलग ऐसे समझिए, A I plus B J, और ये थीटा एंगल पे ऐसे ले गया है, तो इसको ऐसे पहले ब्रेक कर लीजिए। ये हो गया आपका ए कंपोनेंट, ये हो गया बी Electric Field का कंपोनेंट, आई के डायरेक्शन में और बी के डायरेक्शन में। ये देखिए यहां पे जो है एक फोर्स लगेगा एम जी डाउनवर्ड डायरेक्शन में, Q A is the force which are acting toward x axis, charge into electric field, charge into electric field which are acting in positive y direction या वर्टिकली अपवर्ड कह देंगे। यदि ये एंगल थीटा है तो ये भी एंगल थीटा होगा, और <clears throat> यदि इसको एंगल हम थीटा कह रहे हैं तो इसको आगे यदि ऐसे बढ़ा लें तो ये थीटा हो जाएगा, ये 90 माइनस थीटा हो जाएगा। ओके, चलिए ठीक है। अब चार्ज पूछा है तो देखो तीन फोर्सेस लग रहे हैं, कौन कौन से, एक mg, एक ये फोर्स हो गया, कहेंगे इसके अलोंग भी एक, एक बार कर सकते थे आप, और एक इसमें टेंशन, टेंशन हमने कह दिया टी।
रिजॉल्व कीजिए फोर्सेस को और इक्वेट कर दिए एक्स एक्सिस के अलॉन्ग और वाई एक्सिस या वर्टिकल के अलॉन्ग या हॉरिजॉन्टल के अलॉन्ग, ऐसे कह लें। करिए, टी को ब्रेक करिए, टी को ब्रेक कीजिए। यदि यह टी है तो इधर होगा टी कॉस थीटा और इधर होगा टी साइन थीटा, और पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में है। देखिए मैं लिख रहा हूं T sine theta is equal to, उधर है Electric Field के थ्रू जो फोर्स है क्यू ए, एंड इधर देखिए जरा इसको बैलेंस करेंगे तो लिख देंगे T sine theta T cos theta, cos theta, और ध्यान दीजिए प्लस क्यू ई ऊपर ही लग रहा Q into B is equal to M G. थोड़ा सा इसको और अरेंज करते हैं तो T cos theta is equal to M G minus Q B, इसको इक्वेशन नंबर वन कह दिया, इसको टू कह दिया। डिवाइड कर दो, हमारा पर्पज है कि टी कैंसिल हो जाए तो आसानी से क्यू निकल जाएगा। तो डिवाइड करेंगे तो tan theta T T cancel, sine theta upon cos theta, tan theta is equal to Q A upon M G minus Q B. ये लीजिए आ गया। अब इसको सॉल्व करके जल्दी से बता दीजिए क्यू बराबर क्या आएगा। ऐसे मल्टीप्लाई कर देते हैं, M G minus Q B is equal to, देखिए Q A upon tan theta, देखते रहिए, क्यू को उधर भेज दिया हमने, तो M G is equal to Q common हो गया। देखिए यहां से लिख रहा हूं मैं ए और plus A by tan theta and plus B, अब डिवाइड कर दो, तो यहां से सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या होगा, Q is equal to M G tan theta divide by A plus B tan theta. देखिए ये आएगा फाइनल आंसर। किसी को किसी स्टेप में डाउट है तो बताइए। बहुत ही आसान क्वेश्चन रहा ये, आपको बस ये देखना था कि Electric Field है और वो दो कंपोनेंट में दिया हुआ, एक आई में एक बी में, तो हमने इसको अलग-अलग मान लिया। हमने मान लिया इधर ए है और इधर बी, अलग-अलग कर दिया। एक जो फोर्स लगाएगा क्यू ए होगा और बी जो फोर्स लगाएगा क्यू बी होगा, है कि नहीं। और टेंशन इसमें टी है वायर में, M G toward vertically downward, T को ब्रेक कर दिया, T cos theta, T sine theta, बस इक्वेट करना। क्यू को मल्टीप्लाई किया, ओ हो हो, F is equal to Q E, X direction में होगा तो एफ एक्स बराबर क्यू इंटू ई एक्स और F Y is equal to Q into E Y. मैं इतना तो मैं, मैं समझ सोच लिया था कि इतना तो आप समझ सकते हैं। तो ए डायरेक्शन में एक्स एक्सिस में ए एक्स बराबर ए है, इसलिए क्यू ए, और वाई डायरेक्शन में ई वाई बराबर बी है तो क्यू। यहां पे हम बात कर रहे हैं Electric Field due to distributed charge, it means point charges नहीं होंगे तो हमें क्या अप्रोच बनाना होगा, जरा देखिए। ये है बच्चों, मान लिया एक रैंडम शेप ले लिया और ये है बॉडी चार्ज्ड है, तो बेसिक अप्रोच जो चलेगा, ये, ये चार्ज इस पूरे सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूटेड है या इस बॉडी पे डिस्ट्रीब्यूटेड है और इसके थ्रू लेट से कोई पॉइंट पी, अब ऐसा रैंडम शेप नहीं देगा, देगा सिलेंड्रिकल हो सकता है आपका, अ, और एक रॉड हो सकता है, एक ऐसी रेगुलर कोई ज्योमेट्री देगा जिसमें चार्जेस पॉइंटेड नहीं होंगे, यानी पॉइंटेड नहीं होंगे तो K Q by R square direct नहीं लगेगा हमारा। कैसा अप्रोच होगा? तो सबसे पहले एक स्मॉल एलिमेंट लिया, which element having charge D Q, और इस पॉइंट पी से डिस्टेंस को लोकेट किया, let's say the distance is x. अब यह सबसे पहले क्या कंसीडर किया, चार्ज डी क्यू, इसको हम क्या कहेंगे, एलिमेंटल चार्ज, एलिमेंटल चार्ज, और this elemental charge treated like a point charge, इसको हम पॉइंट चार्ज की तरह ट्रीट करेंगे। इसके थ्रू Electric Field इस पॉइंट पे पॉजिटिव है, कहेंगे Electric Field is let's say DE, DE का मैग्नीट्यूड कितना होगा, तो कहेंगे पॉइंट हो गया तो के क्यू, क्यू यानी D Q upon R square, R square यानी ये दूरी है आपका x, K Q by X square. Element लिया और कुछ ऐसे एलिमेंट लेंगे कि पूरे के पूरे होल बॉडी पे इंटीग्रेट हो सके। मैं आगे आपको सिखाऊंगा, बताऊंगा कि यदि डिस्क जैसा होगा तब कैसा होगा, ये रॉड होगा तब कैसा होगा, ऐसे सारे सिचुएशंस में हम लोग समझेंगे इन चीजों को और इसी को पूरे होल बॉडी पे इंटीग्रेट कर देते हैं। That will give you the net Electric Field E. This will be the basic concept. लिखिए इसको, Electric Field due to infinite line charge. देखिए एक डेरिवेशन मैं करा रहा हूं और उसके अकॉर्डिंग आपको समझना है, बताऊंगा मैं। एक जनरल रिजल्ट है, मान लीजिए कि लाइन चार्ज है, ये डिस्टेंस आर है और ये पॉइंट पी है। किसी को यदि रिजल्ट पता हो तो हमें बताए जरा, कितना होता है रिजल्ट हमें लिख के बताए। ये इनफाइनाइटली लाइन चार्ज है, चार्ज डेंसिटी लेट से लेमडा कूलॉम पर मीटर दिया हुआ है। आपको इस लाइन चार्ज के थ्रू इस पॉइंट पी पे Electric Field बताना है। बताइए, किसी को रिजल्ट याद है?
देखिए बेसिक स्टेप आप लिखिए, मैं देख रहा हूं और इधर देखते भी रहिए आप। बेसिक स्टेप क्या होता है कि पहले हमें पॉइंट चार्ज लेना है, कहां से लें, तो जिस पॉइंट से मिलाया इस पे परपेंडिकुलर प्लॉट किया है, वही जो दूरी है यही हमारा रेफरेंस पॉइंट हो जाएगा। इसके ऊपर हम कहेंगे पॉजिटिव इन्फिनिटी जाएंगे और इसके नीचे नेगेटिव इन्फिनिटी जाएंगे। तो यहां से एक्स या वाई कुछ भी ले लीजिए, वाई डिस्टेंस नीचे एक एलिमेंट लिया विच इज डी वाई, और डी वाई पे जो चार्ज होगा वह चार्ज होगा डी क्यू, और D Q is equal to यदि हम लिखें तो कहेंगे लैम्डा डी वाई होगा, लैम्डा के टर्म में, हाँ लैम्डा के टर्म में। अब यह डी क्यू के थ्रू इस पॉइंट पे निकालना, जो हमने अभी पिछला स्टेप अभी किया ना, अभी ये समझा हम लोगों के पहले पॉइंट चार्ज लेना है, दूरी डिफाइन करनी है, एलिमेंटल Electric Field लिखना है, फिर इसको इंटीग्रेट करना है। यही प्रोसेस चलने वाला है। यहां से रेफरेंस पहले समझा, यहां से वाई डिस्टेंस नीचे एक एलिमेंट लिया, इस पॉइंट पी से मिलाया, यह दूरी हो गई वाई और ये एक्स है तो ये दूरी हो जाएगी under root y square plus r square. ये देखिए, और इसके थ्रू Electric Field यदि पॉजिटिव चार्ज है तो इससे मिलाने वाली लाइन से रेडियली आउटवर्ड ऐसे बाहर बाहर निकाल दीजिए। That Electric Field is DE, और डीई बराबर यदि मैं लिखूं तो क्या लिखूंगा, K D Q by R square. R square कौन सी दूरी, इन पॉइंट और चार्ज के बीच की दूरी, तो Y square plus R square का अंडर रूट, इसका स्क्वायर करेंगे तो रूट हट जाएगा। हम्म, ठीक है, दीजिए रिस्पांस दीजिए, मैं देख रहा हूं सबका कमेंट, मैं देख भी रहा हूं साथ में। यदि इस एंगल को मैं थीटा कहूं तो देखिए इस डीई को ब्रेक कीजिए, देखिए डीई कॉस थीटा और इधर कर दूं डीई साइन थीटा। अब इसके थ्रू जो फील्ड है इसको दो कंपोनेंट में डिवाइड कर दिया। अब जरा सोचिए, यदि यही एलिमेंट इधर होता और इसको ऐसे सोचते और ये इधर देता और उसको यदि ब्रेक करते तो एक कॉस में आता एक साइन में आता, तो कौन सा वाला कंपोनेंट कैंसिल हो जाता, कौन सा कंपोनेंट कैंसिल हो जाता? Very good, DE sine theta वाला ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक। तो DE is equal to K D Q upon Y square plus X square. अब अलग अलग इसको इंटीग्रेट करेंगे, इसको कह दिया हमने डीई पैरेलल परपेंडिकुलर, इस वायर के परपेंडिकुलर।
DE perpendicular. देखिए DE परपेंडिकुलर क्या लिख रहा हूं मैं, DE K dQ lambda dy upon y square plus r square into cos theta, dE cos theta. कहां से कहां इंटीग्रेट कर देंगे तो ई परपेंडिकुलर आ जाएगा, बता दीजिए कहां से कहां इंटीग्रेट करें। हम्म, कहां से कहां इंटीग्रेट करें। गुड, फ्रॉम जो y की लिमिट जाएगी from minus infinity to plus infinity, तो इंटीग्रेट कर देते हैं। आइए देखिए बहुत आसान है, के लेमडा। अब चाह यहां पे देखिए थीटा का भी टर्म है और यहां वाई लीनियर एलिमेंट भी चल रहा है और साथ में एंगुलर भी, एंगल भी बदलता जाएगा, क्योंकि हर जगह थीटा की वैल्यू अलग अलग होती जाएगी, जैसे जैसे एलिमेंट नीचे चलाता जाएगा मिलाने वाली लाइन से एंगल थीटा चेंज होता जाएगा। तो देखिए क्या कर रहा हूं, ये ट्रायंगल आपको दिख रहा होगा, इस ट्रायंगल में देखिए y upon r perpendicular upon base, y upon r is y upon r is equal to हम लोग लिखेंगे tan थीटा। तो y इज इक्वल टू देखिए r tan थीटा, और इसको डिफरेंशिएट करिए। ध्यान देंगे जो बच्चे मेडिकल वाले हैं, थोड़ा इंटीग्रेशन से वह घबराए नहीं। Dy by d theta is equal to r tan theta का डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर थीटा और इंटू डी थीटा, इधर का डी थीटा उधर भेज दिया। ठीक है, दो रिप्लेसमेंट करूंगा मैं, एक y is equal to r tan theta, y is equal to r tan theta और dy is equal to this, ये दो रिप्लेसमेंट मैं करने वाला हूं। पुट करते हैं, देखिए dy is equal to r tan theta upon y square plus r square, y square is equal to r square tan square theta, r square tan square theta plus r square, r square को यदि मैं कॉमन कर लूं तो वन हो जाएगा, वन और इसको आर स्क्वायर कॉमन कर लिया, one plus tan square theta और ऊपर कॉस थीटा। देखिए अभी इंटीग्रेशन नहीं करते हैं, इंटीग्रेशन का ऐसे साइन लगा दिया बस। देखिए क्या बचा बच्चों, के लैम्डा और यहां से आर से एक आर बचा, के lambda by r, one plus tan square theta is equal to sec square theta, तो tan theta upon sec square theta into cos theta into d theta.
Dy is equal to r sec square theta, रुकिए, y is equal, dy is equal to r sec square theta d theta. Okay, अब sec square theta ऊपर भी है, यहाँ पे ये, ये, ये प्रिंटिंग गड़बड़ है बच्चों, यहाँ पे sec square theta आएगा, sec square theta d theta, तो sec square theta cancel हो गया और बचा के लैम्डा बाई are. देखिए लास्ट में बचा के lambda by r cos theta d theta, और इसको इंटीग्रेट करेंगे तो Electric Field आ जाएगा। कहां से कहां इंटीग्रेट कर दें तो कहेंगे minus infinity to plus infinity, तो या तो y की लिमिट हुई ना, थीटा क्या लिमिट होगी, यहां से देखिए y is equal to r tan theta, यदि y tending to infinite then tan theta also tending to infinite. ध्यान सुनिए, y tending to infinite then tan theta also be infinite, tan theta infinite तो theta is pi by 2 हो गया upper limit. Lower limit y tending to minus infinity then tan theta also tending to minus infinity, यानी theta tending to minus pi by 2। तो लिमिट जो है रेडियन में कन्वर्ट कर दिया minus pi by two to plus pi by two. Integrate करके इसको इंटीग्रेट करेंगे तो कितना आएगा, देखिए कुछ यहां से ऊपर का मैं हटा रहा हूं और इधर आ रहा हूं मैं ऊपर, लास्ट में देखिए यहां पे लिखूंगा मैं, मैं लिख रहा हूं E is equal to K lambda by R and cos theta का हो जाएगा आपका, यह ध्यान रखिएगा इस रिजल्ट को, K lambda by R cos theta का इंटीग्रेशन आपका हो गया साइन थीटा और limit from minus pi by two to plus pi by two और which is equal to K lambda by R, और ये आपका हो जाएगा देखिए वन माइनस माइनस वन और final answer is equal to two K lambda by R. या इसको ओपन कर दें, के बराबर one upon four pi epsilon naught, तो lambda is equal to two epsilon naught R into pi. तो ये रहा Electric Field due to positive charge, positively charged या निगेटिवली चार्ज कहें, दोनों के इनफाइन, बट ये ध्यान रखना चाहिए वो इनफाइनाइटली लॉन्ग रहे और किसी पॉइंट पी पे जो कि आर डिस्टेंस पे है। क्लियर है? इसको लिखिए, लिखिए, मैं तुरंत इस एक रिजल्ट में एक आपको अच्छा सा एक जनरल रिजल्ट देने वाला हूं। <clears throat> लिखिए जरा इसे, तो ये रिजल्ट आपको याद भी रखना है, ध्यान रखना है आपको, और आपको जनरल रिजल्ट की तरफ आपको आगे बताता हूं, आप लोग ये लिख लिए। ओके, देखिए अब मैं कहूं ये यदि यह इनफाइनाइट ना हो के यदि यह फाइनाइट रहे तब, तब क्या करेंगे? ध्यान से देखिए, यह यहां से यहां तक ही सिर्फ कंसीडर कर रहा हूं मैं, यहां से यहां तक यह लेंथ मान लीजिए एल वन है और यह लेंथ एल टू है, और इस एंड से इसको मिला रहे हैं, सिर्फ इतना ही वायर है, इसके ऊपर नहीं है, इतना ही है। और एल वन एल टू वाला कुछ भी हो सकता है। इसका ये मतलब समझना है कि जितना नीचे है उतना ऊपर है, पहली बात ये। और ये दिया हुआ कि इस एंड से ऐसे इसको मिलाया तो ये एंगल आपका बन रहा है, अ, थीटा टू मान लिया, और इधर थीटा वन, अ, पॉजिटिव में है ना, रुकिए एक मिनट, चलिए ठीक है, थीटा टू, और इस एंड से इसको ऐसे मिलाया तो ये पूरा एंगल है वह थीटा वन है सारा। देखिए मैं और बाकी ज्योमेट्री नहीं मिटा रहा हूं क्योंकि सारे स्टेप वैसे ही चलने वाले हैं, पर पहले केस में हमने क्या कंसीडर किया था कि यह कैंसिल हो जाएगा, इसलिए कैंसिल हो जाएगा क्योंकि जितना नीचे है उतना ऊपर है, और दोनों एलिमेंट कंसीडर करेंगे तो यह ऊपर नीचे दोनों कैंसिल हो जाता है, और ऑल अबाउट हम लोग डी कॉस थीटा को ही इंटीग्रेट करके रिजल्ट निकालते हैं। पर यदि यह दोनों छोटा बड़ा हो, एक फाइनाइट लेंथ का हो, तो अब ये कंपोनेंट कैंसिल नहीं होगा। देखो यहां पे सेम वही, पर अब दोनों एलिमेंट यहां पर आएंगे और दोनों के इंटीग्रेट करते देखिए इसको मैं लिखूंगा डीई पैरेलल है और इसको डीई परपेंडिकुलर, सारे स्टेप वही होंगे, ऐसे ही होते हुए हम लोग यहां तक आएंगे। पर अब लिमिट पाई बाई टू से माइनस पाई बाई टू नहीं आएगा, देखिए अब लिमिट चेंज होगा। कौन बताएगा कहां से कहां, रेडियन की लिमिट कहां से कहां तक भागेगी? यदि इस dy को यदि हम इस पॉइंट पे शिफ्ट करें तो यह लाइन जो ब्लैक वाली लाइन है वो ये ब्लू वाली लाइन तक आ जाएगी और ये एंगल हो जाएगा थीटा वन। ऐसे क्लॉकवाइज, जैसे देखिए यह है एंटी क्लॉकवाइज, तो यदि हम कोऑर्डिनेट सिस्टम को यदि समझें तो ऐसे यदि चलते हैं तो पॉजिटिव लेते हैं और ऐसे चलते हैं तो नेगेटिव लेते हैं। तो हम कहेंगे minus theta two to plus theta one.
minus theta two to plus theta one, बस यही चेंज आएगा। तो यहां से जो इंटीग्रेशन आपका आया है which is equal to K lambda by R तो बाहर होगा, और देखिए साइन थीटा बनेगा और limit theta two to theta one, और यहां से लिख दूंगा K lambda by R sine theta one plus sine theta two, ये लो। पर यह कौन सा कंपोनेंट है, तो कहेंगे यह परपेंडिकुलर कंपोनेंट, ई परपेंडिकुलर। ध्यान दीजिएगा, मतलब कि इस वायर के एक परपेंडिकुलर कंपोनेंट जाएगा जिसकी वैल्यू है K lambda by R sine theta one plus sine theta two, जहां पर थीटा वन और थीटा टू बराबर भी हो सकता है, वह कुछ भी वैल्यू वेरी कर सकता है। देखो थीटा वन जो हमने पिछला रिजल्ट किया, थीटा वन थीटा टू दोनों पाई बाई टू रख दें और तो इनफाइनाइट हो जाएगा, तो पाई बाई टू रखेंगे तो ये हो जाएगा कितना वन, ये भी वन हो जाएगा टू के लेमडा बाई आर। पर ध्यान रखिए यहां पे हम ऑलरेडी रेफरेंस लेकर चल रहे हैं, स्टार्टिंग में रेफरेंस लिया है पॉजिटिव से नेगेटिव से, तो जो रिजल्ट आया है वह पॉजिटिव में आया है, इसलिए इसके यहां पे हम मॉड लगा के रखेंगे, तो आपको एंगल का कोई कंफ्यूजन नहीं होगा कि माइनस लेना है कि प्लस लेना है, कुछ भी पुट करिए। इस रेफरेंस लाइन से नीचे आने पर कितना एंगल बनेगा, ऊपर जाने पर कितना एंगल बनेगा, वो हो गया, ठीक है। और जब आप इसको इंटीग्रेट करेंगे, जब सारे प्रोसीजर से यहीं पे लिखेंगे D K lambda D Y Y square upon cos theta के जगह यहां पे आपका साइन थीटा हो जाएगा, और साइन थीटा बनेगा तो देखिए ई पैरेलल वाले में K lambda by R sine theta d theta integrate करेंगे तो कॉस आ जाएगा। सेम टू सेम वही चीजें होंगी। बस देखिए इसको मैं हटा रहा हूं, देखिए मैं लिख रहा हूं E parallel is equal to K lambda by R DE into sine theta, और इसको इंटीग्रेट कर दें from minus theta two to plus theta one, तो ये हमारा डीई हटकर ई बन जाएगा, और इसको हम ई पैरेलल मतलब वायर के पैरेलल कंपोनेंट कितना भागेगा। सेम स्टेप से गुजरेंगे और सारा कुछ कैंसिल होगा, कॉस थीटा के जगह साइन थीटा, यहां पे जब पुट करेंगे तो के लेमडा बाई आर और साइन थीटा का इंटीग्रेशन आपका हो जाएगा कॉस थीटा, और limit from minus theta two to plus theta one.
लिमिट जरा पुट करते हैं हम लोग, तो देखिए इसको हटा रहा हूं। अब दोनों कंपोनेंट, एक कंपोनेंट कर लिया, दूसरा कंपोनेंट ये आने वाला है। तो देखिए कितना बनेगा ये, के लैम्डा बाई आर और कॉस थीटा। तो यहां से हम लोग लिखेंगे कॉस थीटा, तो कॉस थीटा पहले देखिए टू कॉस, पहले अपर लिमिट पहले ये देखेंगे तो कॉस थीटा वन माइनस हो जाएगा, ये माइनस ऑफ कॉस थीटा वन, फिर माइनस कॉस थीटा टू, और देखिए कॉस थीटा टू जब बनेगा आपका तो माइनस ऑफ थीटा टू और माइनस कॉस माइनस थीटा बराबर माइनस कॉस थीटा, है ना। कॉस थीटा की वैल्यू जो है माइनस कॉस थीटा की वैल्यू कॉस थीटा के बराबर हो जाती है। तो ये यहां पे लिख देता हूं मैं, cos minus theta is equal to cos of theta. तो cos minus theta two put करेंगे तो कॉस थीटा के बराबर होगा, पर यह माइनस और यह माइनस प्लस बन जाएगा यहां पे, क्योंकि upper limit minus lower limit, upper limit minus, और फिर ये जब पुट करेंगे तो माइनस माइनस आपका प्लस बन जाएगा। तो फाइनल रिजल्ट इज के लैम्डा बाई आर, और यहां पे लिख देता हूं कॉस थीटा टू, मॉड में भी आप लगा के लिख सकते हैं माइनस कॉस थीटा वन। ये लीजिए, ये हो गया ई पैरेलल। अब जब इनफाइनाइट वायर होगा तो अभी हमने रिजल्ट देखा टू के लैम्डा बाई आर होता है, यहां पे वो प्रूफ हो रहा है कि टू के लैम्डा बाई आर, क्योंकि pi by two pi by two. जब यहां पे आप जब पुट करेंगे pi by two pi by two या pi by two minus pi by two put कर सकते हैं, क्योंकि मॉड लगा दिया, अब एंगल को आप किसी भी में रखें pi by two pi by two, तो यह जितनी वैल्यू देगा ये भी वैल्यू देगा और जीरो हो जाएगा। और इनफाइनाइट में, इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर के केस में हमने देखा कि परपेंडिकुलर कंपोनेंट होता है, पर पैरेलल कंपोनेंट ये वाला कैंसिल हो गया था, हो रहा है कैंसिल, समझ आ रहा है, ये कंपोनेंट कैंसिल हो रहा है, हो गया ये सेमी इनफाइनाइट। अब इसी रिजल्ट से देखिए सेमी इनफाइनाइट में निकाल रहा हूं, ये पर ये सारे कैलकुलेशंस मैं हटा रहा हूं। यदि आप सेमी इनफाइनाइट वायर लेते हैं, क्योंकि यह रिजल्ट एक जनरल रिजल्ट है, ये दोनों ये याद रखिएगा आप, ये, ये जनरल रिजल्ट है। यदि सेमी इनफाइनाइट हो गया, ऐसे बना लिया मान लीजिए वायर, कोई जरूरी नहीं ऐसे, हम ऐसे बना लेते हैं, ये देखिए ये ऐसे ले लिया मैंने वायर को, और एक एंड जो है वह हमें पता नहीं है, मतलब एक एंड इनफाइनाइट को गया है और एक एंड हमें पता है फाइनाइट एंड है, और यहां से आर डिस्टेंस पे कोई पॉइंट पी है। अब समझ बनाइए, ये तो निश्चित है कि दोनों कंपोनेंट होंगे, क्योंकि इधर नहीं है तो इसका जो पार्ट होगा वो कैंसिल नहीं होगा, दोनों कंपोनेंट होगा।
जब थीटा बराबर है, जरा देखो थीटा बराबर है तो परपेंडिकुलर होगा, या भी कॉस थीटा या भी कॉस थीटा, दोनों कैंसिल। यानी जितना इस रेफरेंस लाइन से ऊपर बनेगा जितना ही नीचे बनेगा, तो कहेंगे यह परपेंडिकुलर जो है, यह वायर के पैरेलल वाला कंपोनेंट जीरो हो जाएगा, परपेंडिकुलर सिखाएगा। तो उस केस में भी अब <clears throat> यदि यह फाइनाइट वायर है, ये वायर फाइनाइट है, semi infinite, semi infinite wire, ध्यान से देखिएगा इस रिजल्ट को, ध्यान से देखिए। हम कहेंगे एक कंपोनेंट पॉजिटिव है तो ऑल अबाउट एक कंपोनेंट देखिए इधर जाएगा, विच इज ई परपेंडिकुलर। अब ई पैरेलल इस पॉइंट पे किधर होगा? अब दो ऑप्शन है आपके पास, इधर होगा या इधर होगा, टुवर्ड लेफ्ट टुवर्ड राइट। परपेंडिक, ये पैरेलल तो दोनों है, परपेंडिकुलर क्लियर है, पैरेलल कंपोनेंट इधर होगा या इधर होगा, पैरेलल इधर होगा या इधर होगा, लेफ्ट होगा। बहुत अच्छे। यदि पॉजिटिव है तो ऐसे समझे पॉजिटिव है तो कुछ इस पॉइंट पे इधर दे रहा होगा, एक कंपोनेंट इधर एक कंपोनेंट इधर, ठीक है, तो ये वाला नहीं होगा। यदि यही नेगेटिव होता तो ऐसे होता, उसकी तरफ होता, एक कंपोनेंट इधर और एक कंपोनेंट इधर। यानी पॉजिटिव होगा तो बाहर ही भेजेंगे, उसकी तरफ नहीं जाएँगे, इधर और एक इधर, यानी बाहर ही है। और नेगेटिव होगा तो एक उसकी तरफ परपेंडिकुलर चला जाएगा और एक इसे सेम पैरेलल, पैरेलल चला जाएगा। और पॉजिटिव है तो एंटी पैरेलल जाएगा, यानी ये वाला कंपोनेंट नहीं होगा। अच्छा कितना होगा ई पैरेलल, तो ई परपेंडिकुलर क्या मैं देखो तो एंगल ऐसे समझें तो यहां पे एंगल ऐसे देखें तो यह पैरेलल बन जाएगा ऐसे, यहां पे 90 बनेगा ऐसे, और इधर देखो ये वाली जो लाइन इधर जानी चाहिए थी वह आके इसी पे मिल गई, तो यह एंगल जीरो हो जाएगा और यह एंगल 90 बन जाएगा। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? यह थीटा वन कह लें, थीटा वन जीरो और थीटा टू बराबर 90। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? यही काम कर रहा है, ये जो लाइन जा रही है जो इस इंड को मिलाती है इस इंड को मिलाती है, तो यह इंड इनफाइनाइट पे है तो यह 90 पे बनेगा। यहाँ पे, यहाँ पे यह लाइन इसी पे मिल गया, क्योंकि यह इस पे क्यों इसी पे है, क्योंकि यहीं पे खत्म है, तो यह लाइन आके इसी पे चिपक गया है, यानी थीटा वन टेंडिंग टू जीरो है। तो जीरो टू नाइनटी, तो जरा पुट कीजिए यहां पे, जब रिजल्ट आप पुट करेंगे तो के lambda by R sine theta, तो साइन जीरो प्लस साइन नाइनटी, तो यहां पे वन हो जाएगा, तो एक वैल्यू हो जाएगा के लेमडा बाई आर।
और, और देखिए ई पैरेलल लिखें तो रिजल्ट आपका यहां पे पूरे पे भी मॉड आप लगाए रखिएगा, ये पूरे पे भी मॉड लगेगा। तो कॉस थीटा जीरो ये वन हो गया, कॉस नाइंटी आपका हो गया जीरो, ये भी वैल्यू हो जाएगी के लैम्डा बाई आर। तो दो फाइनाइट वायर हैं, सेमी इनफाइनाइट वायर है, एक सेमी इनफाइनाइट है, तो इसके दो कंपोनेंट होंगे और दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होगा, के lambda by R, के लैम्डा बाई आर, एक इधर और एक इधर, और रिजल्टेंट, रिजल्टेंट फील्ड आपका इधर आएगा which is equal to E. और ई बराबर यदि इसको भी मैं ई कहूं और इसको भी ई कहूं तो resultant at point P is equal to root two E, root two E या रूट टू के लैम्डा बाई आर, और यह angle theta is equal to forty five degree, क्योंकि दोनों ही वेक्टर बराबर है, दोनों कंपोनेंट बराबर है। तो देखो ये जो रिजल्ट है इससे इनफाइनाइट, सेमी इनफाइनाइट और फाइनाइट तीनों के ही रिजल्ट को हम यहां से डेराइव कर सकते हैं। फाइनाइट, सेमी इनफाइनाइट और इनफाइनाइट तीनों रिजल्ट हो गया। और, और देखो यदि फार्मूले में कंफ्यूजन मत रखना, ऐसे याद रखने के लिए कि जो परपेंडिकुलर होता है उसमें साइन होता है, जो पैरेलल होता है उसमें कॉस होता है, पैरेलल वाले में घटा कर लिखते हैं। दूसरी बात कंफ्यूजन ये आप कर सकते हैं कि साइन के जगह यदि कॉस, कॉस के जगह साइन कर देंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। यदि यह एंगल यदि आपको कहीं दिख रहा हो और यह एंगल ना दिख रहा हो, तो यह एंगल यदि अल्फा टू कह दें और इस एंगल को अल्फा वन कह दें, तो क्या मैं थीटा टू बराबर pi by two minus alpha two लिख सकता हूं? और क्या थीटा वन जो है ये, ये theta one is equal to, इधर लिख रहा हूं, pi by two minus alpha, uh, theta, uh, theta one बराबर अल्फा वन, ऐसे लिख सकता हूं। तो जब ये दोनों वैल्यू अल्फा के फॉर्म में पुट करेंगे तो यहां पे वैल्यू हो जाएगा cos pi by two minus theta one pi by two minus, तो यही वैल्यू या, या साइन वाला कॉस में हो जाएगा और कॉस वाला साइन में हो जाएगा। इनक्वालिटी चेंज हो जाएगी साइन की कॉस, कॉस की साइन में, पर अंतर क्या होगा? अंतर यही होगा कि एंगल जब वर्टिसेस पे लेते हैं या जिस पॉइंट पे निकालना उस पे लेंगे तो साइन इधर कॉस, और यदि उसके बेस पे लेंगे, वायर पे लेंगे तो, तो इधर कॉस इधर साइन पलट जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ूं, आगे रिजल्ट को मैं बस दिखा देता हूं आपको, या रिजल्ट आप लोग लिख लें, इसको ध्यान रखिएगा, और सेमी इनफाइनाइट वाले भी रिजल्ट को देखो। सम यूजफुल रिजल्ट अभी मैंने आपको देखिए कराया ये, और यहां पे ये मॉड लगा के।
A charged rod fixed length having charge density lambda having angle theta one theta two, इसके दो कंपोनेंट होंगे, वह डिसाइड करेंगे आप, यदि इधर वाला लेंथ ज्यादा है तो पैरेलल इधर भागेगा, इधर वाला लेंथ ज्यादा है तो पैरेलल इधर भागेगा, और नेगेटिव होगा तो उल्टा हो जाएगा। सेमी इनफाइनाइट वाला अभी हमने देखा है, के lambda by R, के लैम्डा बाई आर, ये देखिए इधर एक कंपोनेंट, एक कंपोनेंट इधर, दोनों का रिजल्ट इधर इधर, which is root two के लैम्डा बाई आर। और देखिए और भी रिजल्ट आप याद रखेंगे। ये देखिए यदि कोई आर्क है ऐसे और ये एंगल फाई बना रहा है और आर्क पे चार्ज डेंसिटी यदि लैम्डा है, तो आपको रिजल्ट याद रखिएगा, इसके सेंटर यदि रेडियस इसका आर और सेंटर सी है तो Electric Field at centre C is equal to two के lambda by R upon sine phi by two होता है। फाई को रेडियन में पुट करिएगा, ठीक है। हर एक डेरिवेशन Crash Course में नहीं दौड़ सकता है, तो आपको थोड़ा सारे रिजल्ट को एक बार किताब से देख लीजिएगा और यह रिजल्ट ध्यान में रखिएगा, टू के lambda by R sine phi by two, two के lambda by R sine phi by two. तो यदि यहाँ पे देखिए इस रिजल्ट को ऐसे समझिए कि यहाँ पे एंगल कितना है, इसको वेरीफाई करा देता हूँ। यह एंगल है फाई बराबर पाई बाई टू, तो यह कितना देगा, तो यहाँ पे पाई बाई टू पुट करेंगे तो यह हो जाएगा वन, यह वैल्यू हो जाएगी। तो देखो पाई बाई टू यानी आपका हो जाएगा कितना जी, आ, पाई बाई फोर, तो pi by four is equal to one by root two, ये हो गया वन बाई रूट टू करेंगे तो हो जाएगा कितना बच्चों, रूट टू के lambda by R, root two के लैम्डा बाई आर, और वही है ये देखो इसका एक्स कंपोनेंट है, इसका वाई है, रिजल्टेंट जब इधर आएगा तो रूट टू टाइम्स ये वैल्यू हो जाएगी, ई एक्स ई वाई दोनों की मैग्नीट्यूड सेम है तो root two times of E x, और वही है ये। यहां पर फाई बराबर कितना है, तो यहां फाई बराबर पाई है, देखिए पूरा, तो पाई पुट करेंगे तो पाई बाई टू ये वन हो जाएगा, इसके थ्रू Electric Field होगा टू के lambda by R, two के लैम्डा बाई आर, यही वैल्यू लिखा हुआ है देखिए यहाँ पे, ओके। और वाई एक्सिस में कोई भी नहीं होगा, वो जीरो हो जाएगा। और पूरा कंप्लीट यदि कर देते हैं, यानी पूरा रिंग ही ले लिया हमने, तो फाई बराबर टू पाई, टू पाई पुट करेंगे तो साइन फाई बराबर जीरो, खत्म। उसी तरीके से रिंग का रिजल्ट, ठीक है, यह रिंग का रिजल्ट है, इसको भी ध्यान में रखिएगा आप। तो नेक्स्ट क्लास में ये, ये डिस्क का रिजल्ट कितना होता है, sigma upon two epsilon naught one upon x this, और प्लेट का result sigma by two epsilon naught यदि चार्ज डेंसिटी सिग्मा है। तो यहां तक हम लोगों ने इस क्लास में देखा, इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, यानी कल। चलिए, okay, thank you very much. थोड़ा आप लोगों को अच्छा लगा होगा, इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन से हम लोग आगे चले।
तो जो डेरिवेशन वाले पार्ट हैं, जितने भी रिजल्ट्स हैं डिफरेंट ज्योमेट्रिकल शेप के, उसके थ्रू Electric Field क्या कैसे कितना होता है वह सारा कुछ अब रिवाइज करके आइएगा, तब आगे और अच्छी बात बनेगी। Okay, thank you.
On StuOn, study is always on. Concepts के बेहतर रियलाइजेशन के लिए StuOn पर बने रहिए।